Hi guys, this is Shakti from Conceptual. तो गाइस आइए एक बार फटाफट से बात कर लेते हैं कल की मार्केट के बारे में। कल की मार्केट जो है किस तरह की रह सकती है और कहां पे मिल सकते हैं बढ़िया एंट्री और एग्जिट करने के मौके। पर साथ ही साथ बात कर लेते हैं आज की मार्केट के बारे में भी, क्योंकि आज मार्केट में ट्रेडर जो है कहीं ना कहीं ट्रैप होते हुए नजर आए, जिन्होंने दिन की शुरुआत में मार्केट के खुलते ही अपनी पोजीशंस बनाई होंगी। दिन की शुरुआत में गाइस ने क्या किया, बिकवाली की। क्यों बिकवाली की? क्योंकि ओवर the weekend यही बात चल रही थी हर जगह की मार्केट में बड़ी गिरावट आ सकती है, और जब इस तरह की खबरें चलती है मार्केट में तो होता क्या है, ट्रेडर्स इन्वेस्टर्स अपनी पोजीशन हल्की करनी शुरू करते हैं या फिर अपनी नई पोजीशन बनाते हैं, वो भी बिकवाली की, जब इस तरह की पैनिक वाली सिचुएशन हो तो। तो दिन की शुरुआत में अगर किसी ने बिकवाली की तो मेरे भाई जहां पे मार्केट खुली इमीडिएटली वहीं से रिकवर हो गई और तगड़ी रिकवरी हमें देखने को मिली, स्पेशली निफ्टी में, मिड कैप में बढ़िया रिकवरी थी। और गाइस वहां पर ट्रेडर दिन की शुरुआत में जिसने पोजीशन बनाई होगी, जिसने बिकवाली वाले ट्रेड लिए होंगे या फिर जिसने बेरिश ट्रेड लिए होंगे, किसी ने पुटे खरीदे होंगे, किसी ने कॉल को बेचा होगा, तो वहां पे वो लोग ट्रैप होते हुए नजर आए, क्योंकि मार्केट ने इमीडिएट वहां से रिकवरी दे दी और रिकवरी भी वहां पे बड़ी दिन के हाईएस्ट प्राइस पे कहीं ना कहीं निफ्टी आ गया था। और उसके बाद कुछ बिकवाली देखी हमने, पर फिर भी वो लेवल दोबारा देखने को नहीं मिले जिन्होंने दिन की शुरुआत में यहाँ पे पुटो को खरीदा होगा या फिर कॉल को बेचा होगा। और हर एक डिप में कहीं ना कहीं वहां पे दोबारा खरीदारी ही हमें देखने को मिली, जैसे कि ये बाउंस था, उसके बाद कुछ यहाँ पे बिकवाली आई, फिर वहां पे खरीदारी आई, फिर वहां पे बिकवाली आई, यहाँ पे फिर खरीदारी आई, ये भी पचास साठ पॉइंट के आसपास निफ्टी चला और उसके बाद यहाँ पे निफ्टी ने दे दी क्लोजिंग। पका इसी के साथ साथ जिसकी आज एक्सपायरी थी उसने भी आज बढ़िया मूव दिया। मैं बात कर रहा हूं मिड कैप निफ्टी की, और वहां पे मैं भी ट्रैक कर रहा था पर्टिकुलरली मिड कैप निफ्टी को और साथ में कॉल्स को भी, और वहां पे हमें अच्छी वहां पे हमें अच्छी मूवमेंट देखने को मिली। और जिसने भी आज ऑप्शंस में काम किया होगा, स्पेशली कॉल साइड पे, उसको वहां पे अच्छा मुनाफा हुआ होगा, क्योंकि आप यहाँ पे देखिए आप भाव जो है किस तरह से बढ़े। जो दस वाली चीज थी दिन की शुरुआत में, यहाँ पे देखिए गाइस, यहाँ पे हम इस स्ट्राइक प्राइस की बात करें, इसने लगभग अठारह उन्नीस के आसपास या फिर दस के आसपास ये भाव दिखा रहा है। यहां से कितना सत्तर रुपए के आसपास का हाई लगाया, मतलब कि दिन की शुरुआत में जो भाव था वहां से कितना ही बढ़ गया। और ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी होती है, पर जरूरी नहीं होता कि हर बार ये प्राइस जो है बढ़ेगा, इसीलिए वहां पे वेट करना चाहिए, प्राइस एक्शन का वेट करना चाहिए, वहां पे किसी ट्रिगर का वेट करना चाहिए। और ट्रिगर गाइस लगातार आते, हालांकि आज ज्यादा ट्रिगर्स नहीं आए, अच्छी चीज थी कि कम ट्रिगर्स आए, पर यहां पे देखिए जैसे कि यहां से मार्केट ऊपर जाने की कोशिश की मार्केट ने, तेईस का भाव था जब वहां पे दिखा रहा है कि यहां से मार्केट ऊपर की तरफ जा सकती है, तेईस से इसने कितने की छलांग लगाई, सीधा अठतीस की, राइट। उसके बाद दोबारा से दोबारा से यहाँ पे ये टाइम था ग्यारह बज के चालीस मिनट के आसपास का, चौंतीस के आसपास का लेवल था, चौंतीस से इसने कितनी छलांग लगाई, सत्तर की, मतलब भाव जो है डबल। फिर उसके बाद दोबारा इसने यहाँ पे आ, ये देखिए पैंतीस के आसपास, सैंतीस के आसपास, सैंतीस के आसपास भाव था, और उसके बाद इसने छलांग तक की, उसके बाद वहां से वो आप में भी दो तीन पॉइंट लूज किए होंगे, पर यहाँ पे इनिशियली ये दोनों वहाँ पे अच्छे पॉइंट्स हमें देखने को मिले। तो मेरे भाई देखिए मार्केट जो है मूव इस तरह के देती है, पर ज़रूरी नहीं कि हर रोज देगी, हर बार हमें ऐसा देखने को मिलेगा कि एक छोटी सी कॉल पाँच दस रुपए वाली पचास की हो गई। इसीलिए जब भी कभी ट्रेड करो, कोई भी स्ट्रेटेजी यूज करो, कोई भी सेटअप यूज करो, वहाँ पे स्टॉप लॉस जरूर होना चाहिए, नहीं तो जो एक्सपायरी है वो पूरी की पूरी कैपिटल जो है साफ कर देती है ट्रेडर्स की। तो ध्यान रखना इस चीज का कि कैपिटल साफ नहीं होनी चाहिए, हमेशा आप लोगों के स्टॉप भी एंट्री करो, छोटा स्टॉप लॉस आपके हिसाब से चल रहा है वहाँ पे बड़े पॉइंट्स निकलने चाहिए। बड़ी मूव को कैप्चर कैसे किया जाता है? टीएसएल के थ्रू। ट्रेलिंग स्टॉप लॉस लगाया करो, स्टॉप लॉस जो है उसको धीरे धीरे ऊपर लेके जाया करो जहाँ पे प्रॉफिट दिख रहा हो, पर जल्दबाजी नहीं करनी होती बुक करने में। जल्दबाजी किसी लॉस बुक करने में, अगर मैंने कोई दस रुपए वाली कॉल खरीद ली, अगर वो मेरे को लग रहा है, मेरे को कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा, उसका भाव जो है नीचे आ रहा है, आठ के आसपास आ गया, मैं इमीडिएटली एग्जिट कर जाऊँगा। पर अगर दस से भाव जो है बारह हो रहा है, पंद्रह हो रहा है, तो मुझे वहाँ पे एग्जिट नहीं करना होता। वहाँ पे क्या है, जो मेरा नीचे स्टॉप लॉस लगा हुआ है आठ के आसपास, उसको मेरे को धीरे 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 ऊपर ही लेके आना होता है। तो गाइस एक बार फिर से बढ़िया दिन हमें देखने को मिला। जिस तरह का जो इंडेक्स ट्रेडर है दिन एक्सपेक्ट करते हैं वैसा ही दिन हमें देखने को मिला आज मार्केट में। चलिए बात कर लेते हैं कल की मार्केट के बारे में। कल की मार्केट जो है किस तरह की रह सकती है और कहां पे मिल सकते हैं हमें बढ़िया एंट्री एग्जिट करने के मौके। और कल एक्सपायरी है गाइस किसकी? FinNifty की। तो आइए एक बार देखते हैं FinNifty का चार्ट। गाइस यहाँ पे देखिए FinNifty के चार्ट में आपको क्या नजर आ रहा है। FinNifty के चार्ट में आपको क्लियरली नजर आएगा कि एक लेवल है जहाँ से दो तीन बार हमने रिवर्सल देखे, जहाँ से पलटते हुए मार्केट को देखा। तो दोनों ही तरफ ये लेवल जो है एक बार मार्क कर लेते हैं, फिर देखेंगे कि क्या स्कोप बनता है कल के लिए। तो यहाँ पे देखिए गाइस, यहाँ से एक बार, वन सेकेंड, यहाँ से एक बार, यहाँ से दूसरी बार, यहाँ से तीसरी बार, और लगभग ये लेवल जो है ये पड़ते हैं इक्कीस पांच सौ पचास के आसपास। यहाँ से मार्केट जो है नीचे की तरफ आई है, राइट। और यहाँ पे आपको दो जगह नजर आएगा जहाँ से मार्केट आपको ऊपर की तरफ भी लगेगा कि हाँ यहाँ से मार्केट जो है ऊपर की तरफ गई। तो इसी तरीके से सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस जो है आइडेंटिफाई किया जाता है जहाँ से मार्केट जो है बार-बार पलट रही है। तो इस तरीके से पहले मार्क कर लिया करो, आइडेंटिफाई कर लिया करो वो लेवल, उसके बाद आप लोगों को आसान हो जाएगा सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस वाली लाइन ड्रॉ करने में। तो गाइस यहाँ पे एक बार देख लेते हैं आप किस तरह के लेवल्स। यहाँ पे ऊपर की तरफ ये रेजिस्टेंस की तरह काम कर सकते हो और नीचे हमें सपोर्ट नजर आ रही है। पर गाइस इसके बाद अब क्या देखिए, आज दिन के दौरान जब मैं देख रहा था FinNifty का चार्ट, तो वहाँ पे मुझे नजर आया कि एक पैटर्न बन रहा था जहाँ पर ट्रेडर्स ने डेफिनेटली अपनी पोजीशंस बनाई होंगी। किस तरह का पैटर्न बन रहा था तो गाइस कौन बताएगा मुझे कमेंट सेक्शन में, ये चीज मुझे बताइएगा।
कुछ इस तरीके से नजर आ रहा था और मुझे लग भी रहा था कि यहाँ से अगर इसका ब्रेकडाउन मिलता है तो अच्छी गिरावट हमें देखने को मिल सकती है, पर वहाँ पे मार्केट के बंद होने का समय हो चुका था, पर फिर भी एक अच्छा फॉल हमने देखा। ये फॉल किस तरह का था गाइस, यहाँ पे देखिए काफी सारों ने यहाँ पे ट्रेंड लाइन जो है वो ड्रॉ कर रखी होगी इस लेवल पे, कुछ लोग यहाँ पे इस पैटर्न को फॉलो कर रहे होंगे और जैसे ये ब्रेक हुआ वहाँ पे हमें कुछ गिरावट भी देखने को मिली, कुछ प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली और यहाँ पे ये वो लेवल है। अब इसके अकॉर्डिंग कल FinNifty जो है कहीं ना कहीं बिहेव कर सकते हैं, काफी पोजीशंस बनी है। यहाँ पे भी देखो आप, यहाँ पे भी हमें बिकवाली देखने को मिली है, इन लेवल से बिकवाली देखने को मिली है और यहाँ पे जो ब्रेकडाउन मिला यहाँ से बिकवाली देखने को मिली है। तो हमें समझना होगा जिन ट्रेडर्स ने यहाँ पे बिकवाली वाली पोजीशन बनाई है अब वो कहाँ पे एग्जिट करेंगे, क्या लेवल हो सकते हैं उनके। तो मेरे भाई सबसे पहला उनका जो प्रॉफिट बुकिंग का लेवल होगा वो होगा ये वाला। सबसे पहला उनका प्रॉफिट बुकिंग का लेवल होगा नीचे की तरफ जो हमें सपोर्ट नजर आ रही है 21,375 के आसपास, ये उनका प्रॉफिट बुकिंग का लेवल होगा। तो मुझे क्या करना है, यहाँ पे अगर मार्केट नीचे गिरना शुरू करती है तो मुझे वेट करना है, भाव के इस लेवल तक आने का वेट करना है और यहाँ पे वो लोग जब अपना प्रॉफिट बुकिंग करेंगे तो वहाँ पे मार्केट में दोबारा से खरीदारी आ सकती है और मेरे को यहाँ पे रिवर्सल को पकड़ने की कोशिश करनी है। तो मैं क्या करूँगा, वहाँ पे देखूँगा कि इस लेवल के आसपास क्या मुझे कोई अपसाइड सिग्नल मिल रहा है, क्या मुझे कोई अपसाइड ट्रिगर मिल रहा है, तो मैं उसमें पार्टिसिपेट करना चाहूँगा। पर इसके अलावा ये तो होगी बात प्रॉफिट बुकिंग की। ये लोग एग्जिट कहां पे करेंगे, ये लोग एग्जिट तब करेंगे जब ये ट्रेंड लाइन जिसके ब्रेक होने पे एंट्री की गई है, अगर यहां से भाव जो है वापस ऊपर की तरफ जाना शुरू करता है, ये लेवल बनता है इक्कीस पांच सौ के आसपास। इस लेवल के आसपास भी अगर मुझे कोई सिग्नल मिलता है, चाहे वो ऊपर की तरफ का सिग्नल मिले, देखिए जरूरी नहीं है कि भाव यहां से वापस ऊपर की तरफ भाग ही जाएगा, वहां से मार्केट जो है वापस नीचे पलट भी सकती है। ये एक रेजिस्टेंस का काम करेगी, पर अगर रेजिस्टेंस ब्रेक होगी और ऊपर की तरफ जब सौदे कटने शुरू होंगे तो ऊपर भी मार्केट भाग सकती है। तो मुझे करना क्या है, मुझे इस हॉट लेवल के आसपास, मुझे इस हॉट लेवल के आसपास देखना है कि मुझे क्या सिग्नल मिल रहा है, मुझे क्या ट्रिगर मिल रहा है, क्या मुझे अपसाइड ट्रिगर मिल रहा है या फिर मुझे डाउन साइड ट्रिगर मिल रहा है। अगर यहाँ पे पहुंच के मार्केट वापस पलटने की कोशिश करेगी तो मैं उसमें पार्टिसिपेट करूंगा। अगर ये ब्रेक होता है, ब्रेकआउट मिलता है ऊपर की तरफ और मार्केट ऊपर की तरफ भागने लगती है तो मैं उसमें पार्टिसिपेट करना चाहूंगा। तो गाइस पेशेंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, जल्दबाजी नहीं करनी होती, मार्केट के खुलते ही ट्रेड नहीं लेने होते, ए वेट किया करो इंपॉर्टेंट लेवल के आसपास मार्केट के आने का और वहां पे देखा करो कि क्या पैटर्न बन रहा है, क्या आप लोग यूज करते हो। आप लोग अगर प्राइस एक्शन यूज करते हो तो कैंडलस्टिक को पढ़ना जानते होगे, तो वहां पे देखो कि क्या कैंडल्स आपको इशारा कर रही है, क्या वहां से मार्केट गिर सकती है, वापस नीचे आ सकती है, नीचे आ सकती है तो उसको पकड़ने की कोशिश किया करो। क्या वहां से मार्केट जो है ऊपर की तरफ जा सकती है तो फिर उसको पकड़ने की कोशिश किया करो। पर जो एंट्री है वो इंपॉर्टेंट लेवल्स के आसपास ही होनी चाहिए। ऑलराइट, चलिए गाइस चलते हैं, पर प्लीज फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं किया तो। और चैनल में नए हो तो भाई चैनल को सब्सक्राइब भी करना है आपको और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक करना है ताकि जब भी मैं अपनी कोई नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूं आपके पास फटाफट से नोटिफिकेशन आ जाए। चलिए गाइस चलते हैं, bye bye, take care of yourself.